आस्टेलिया के खिलाडियों का भारत के दोरे के बीच घर लोटने का सिल्सला जारी है। एक के बाद एक वापस लोट रहे खिलाडियों में अब स्पिनर एश्टन एगर का भी नाम जुड़ गया है। कंगारू टीम के नेशनल सेलेक्टर टोनी डोड मेड ने वुदवार को कहा कि एगर को घरेलू क्रिकेट खिलने के लिए टेस्ट टीम से रिलीज कर दिया गया है और हुआ स्वदेश लोट चुके हैं। बता दे कि एगर घरेलू सीजन के आफ़ी फेज में वेस्टन आस्टेलिया के लिए खेलेंगे। एगर के अलावा सलामी बहले बास डेविड वॉर्नर और तेज गेंद बास जोस हैजल वुड भी चोट के कारण टीम से बाहर होने के बाद पहले ही स्वदेश लोट चुके हैं। पॉर्डर कावस के ट्रॉफी का तीसरा टेस्ट एक मार्च से इन दौर में शुरू होगा।